Hello guys, most welcome on our channel. आज के इस वीडियो के अंदर हम बात करने वाले हैं bcom 1st year के syllabus के बारे में फॉर 2023-24 के स्टूडेंट्स के लिए। तो इस वीडियो को एंड तक देखना, आपको काफी वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन मिलेगी और काफी सारे डाउट्स भी आपके सॉल्व होंगे। तो ये BCom के लिए डेडिकेटेड चैनल है और जो मैं अभी syllabus की बात करूंगा उसको कैसे प्रिपेयर करना है उसके बारे में भी मैं आपको सजेशन दूंगा। ठीक है, तो आपके लिए काफी हेल्पफुल रहेगा, एंड तक देखना। सबसे पहले बात कर लेते हैं BCom की, और bcom 1st year में अभी स्टूडेंट्स आए हैं जो उनके syllabus की। तो first year यानी कि 2023-24 के syllabus की बात कर रहे हैं। ठीक है, ओके। तो bcom 1st year के अंदर भैया ऐसा होता है, दो तरह की यूनिवर्सिटीज के अंदर कुछ अलग-अलग तरीके से एग्जाम होते हैं। कुछ यूनिवर्सिटीज क्या करती है, ईयरली एग्जाम लेती है, लेकिन अब ये रेयरली रह गया है, मतलब अब ऐसा नहीं होता है। लेकिन फिर भी कुछ यूनिवर्सिटी में हो सकता है कि आपके एग्जाम ईयरली हो। ईयरली का मतलब हो गया आपके first year के एग्जाम ओनली वन टाइम होंगे। ओके, यानी कि जो वेकेशन पीरियड होता है उससे जस्ट पहले मार्च के आसपास आपके एग्जाम होंगे, अगर आप अभी एडमिशन लेते हैं जुलाई के अंदर तो। ठीक है, अभी एडमिशन प्रोसेस चल रहा है। काफी सारी यूनिवर्सिटी ने जो है अब सेमेस्टर बेसिस पर अपना एग्जाम लेना स्टार्ट कर दिया है। अधिकतर ये होता है, जरूरी नहीं आपके लिए हो, बट अभी आने वाले एक दो साल के अंदर सारी यूनिवर्सिटीज सेमेस्टर बेस पे आ जाएगी, क्योंकि अभी जो न्यू एजुकेशन पॉलिसी आ रही है उस हिसाब से यूनिवर्सिटीज अपने जो एग्जाम पैटर्न्स है उसके अंदर चेंज कर रही है। ठीक है, तो सेमेस्टर में आपके first year के अंदर दो सेम होंगे, है ना। मैं bcom 1st year की बात कर रहा हूं, तो इस first year में आपके होंगे दो सेम, एक होगा सेम नंबर फर्स्ट यानी कि सेमेस्टर फर्स्ट, और एक होगा सेमेस्टर सेकंड। ठीक है, फर्स्ट सिक्स मंथ में आपके इसके एग्जाम होंगे, लास्ट सिक्स मंथ में आपके इसके एग्जाम होंगे। टोटल हो गए आपके ट्वेल्व मंथ यानी कि वन ईयर। ठीक है, समझ गए आप। तो यानी कि जैसे हमारे स्कूल में होता ना, पहले हाफ ईयरली एग्जाम, फिर ईयरली एग्जाम, फिर हम एक इलेवंथ क्लास क्लियर किया, फिर ट्वेल्थ में, है ना। तो ऐसे कैसे यहाँ पर bcom 1st year में आपके सेम फर्स्ट सेम सेकंड, फिर bcom सेकंड ईयर के अंदर आप जाएंगे जब ये दोनों सेमेस्टर क्लियर करने के बाद, फिर आपका सेमेस्टर थर्ड और फोर्थ होगा, फिर फाइनल ईयर में जाएंगे तब आपका सेमेस्टर फिफ्थ और सिक्स्थ होगा। तो इस तरीके से चलेगा। ठीक है, तो अभी मैं bcom 1st year के subjects के बारे में आ जाता हूं। आप, आप खुद पता कर लीजिए आपकी यूनिवर्सिटी में कैसे एग्जाम हो रहे हैं, सेमेस्टर वाइज हो रहे हैं या ईयरलीज हो रहे हैं। ठीक है, bcom 1st year में जो subjects हैं लगभग हर यूनिवर्सिटी में एक्चुअल में सेम रहते हैं, कोई एक दो सब्जेक्ट इधर उधर होता है। तो मैं आपको इसका फंडा बताता हूं, देखो क्या है। टोटल आपके छह सब्जेक्ट होते हैं। कितने होते हैं? Six subjects. ओके, इसमें दो मेन सब्जेक्ट होते हैं, कुछ आपके थ्योरी सब्जेक्ट होते हैं। दो जो मेन सब्जेक्ट होते हैं उसमें एक हर यूनिवर्सिटी में ये होता ही होता है, Financial Accounting, हर यूनिवर्सिटी में होता है ये, ठीक है। इसके अलावा सेकंड सब्जेक्ट जो है वो किसी यूनिवर्सिटी में कॉस्ट अकाउंटिंग होता है, ठीक है। first year के अंदर बात कर रहा हूं ना, सेकंड सब्जेक्ट जो है first year की बात कर रहा हूं यहां पर, ओनली फॉर 2023-24 की, ठीक है, ओके जी। तो अब यहां पर कॉस्ट अकाउंटिंग होता है, कुछ यूनिवर्सिटीज में कॉस्ट नहीं होके बिजनेस स्टैटिस्टिक्स ले लेते हैं वो, बिजनेस स्टैटिस्टिक्स, ठीक है। कुछ यूनिवर्सिटी में क्या करते हैं वो ऑडिटिंग दे देते हैं आपको, कुछ यूनिवर्सिटी में इसके अलावा कोई कॉर्पोरेट अकाउंटिंग दे दिया आपको। तो वो आपको अपनी यूनिवर्सिटी की वेबसाइट से syllabus डाउनलोड करना होगा, या अपनी कॉलेज में यूनिवर्सिटी में जाके पता करना होगा, या फिर जो पहले से ही BCom कर रहे हैं आपके आसपास जहां यूनिवर्सिटी लगती है आपकी, उनसे पता करना होगा, उन स्टूडेंट से पता करना होगा, मतलब आपके सीनियर से पता करना होगा। बेस्ट रहता है वेबसाइट पर, क्योंकि आज के टाइम में हर यूनिवर्सिटी की वेबसाइट है और उस वेबसाइट पे जाइए और वहां से आप syllabus आराम से डाउनलोड कर सकते हैं, ठीक है, ओके। तो अब ये है मामला। अब इनकी तो आपको करनी पड़ती है अच्छे से प्रिपरेशन, और ये न्यूमेरिकली सॉल्व करने होते हैं आपको, इनके अंदर बहुत सारा डेटा दे रखा होता है, उनकी आपको एंट्रीज वगैरह बनानी पड़ती है, कैलकुलेशन करनी पड़ती है, ये दो सब्जेक्ट के अंदर। हाँ, ऑडिटिंग एक थ्योरी सब्जेक्ट है, लेकिन ये अच्छा खासा हार्ड सब्जेक्ट होता है। नेक्स्ट आते हैं फिर यहाँ पर अदर सब्जेक्ट, उसके अंदर आपके इकोनॉमिक्स होता है, जिसको बिजनेस इकोनॉमिक्स बोला जाता है, तो इकोनॉमिक्स होता है और बिजनेस लॉ होता है, ठीक है। तो इकोनॉमिक्स हो गया या बिजनेस लॉ हो गया, या फिर इसके अंदर आपके जो है आ, कई बार मैनेजमेंट का कोई सब्जेक्ट दे देते हैं, प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट दे देते हैं, है ना। तो ये थ्योरी सब्जेक्ट है ना, प्रिंसिपल ऑफ मैनेजमेंट हो गया, बिजनेस मैनेजमेंट हो गया, उसका एक सब्जेक्ट दे देते हैं। एक आपको कोई बिजनेस एनवायरनमेंट से रिलेटेड या ऑर्गेनाइजेशन से रिलेटेड आपका सब्जेक्ट हो जाता है, लेकिन ये सब्जेक्ट जो है यहां से लगाकर यहां तक ये थ्योरेटिकली होते हैं, ठीक है। अब इसमें मेन सब्जेक्ट जो है जिसकी आपको प्रिपरेशन करनी पड़ेगी, आपके कॉलेज में अगर क्लासेस टाइम टू टाइम लगती है तो वहां से कर सकते हैं, वरना आपको कोचिंग करना पड़ेगा। कोचिंग के लिए आप ऑफलाइन या ऑनलाइन दोनों कर सकते हैं, हमारे चैनल से हेल्प ले सकते हैं। तो वो कौन से सब्जेक्ट है जिसमें आपको गाइडेंस की बहुत ज्यादा जरूरत पड़ेगी, उसमें एक आता है आपका Financial Accounting, अब ध्यान से देखना, एक Financial Accounting, अगर आपकी कॉस्ट अकाउंटिंग है तो ये, बिजनेस स्टैटिस्टिक्स है तो ये, ओके। इसके अलावा आपको इकोनॉमिक्स और बिजनेस लॉ, ये चार सब्जेक्ट यानी कि फर्स्ट, सेकंड, थर्ड और फोर्थ। अब इसमें आपकी Financial Accounting है, करना पड़ेगा आपको अच्छे से इसको। कॉस्ट अकाउंटिंग अगर है तो करना पड़ेगा, कॉस्ट की जगह अगर बिजनेस स्टैटिस्टिक्स है तो वो करना पड़ेगा, उसकी जगह ऑडिट है तो उसको अच्छे से करना पड़ेगा, इकोनॉमिक्स आपके होगा उसको अच्छे से करना पड़ेगा, बिजनेस लॉ को अच्छे से करना पड़ेगा।
अब देखिए हमारे पास में यहाँ पर इस यूट्यूब चैनल पर इन सभी से रिलेटेड प्लेलिस्ट बनी हुई है, Financial Accounting की बनी हुई है और बिजनेस स्टैटिस्टिक्स की हम स्टार्ट करने वाले हैं, इकोनॉमिक्स की बनी हुई है, बिजनेस लॉ की स्टार्ट होने वाली है जल्दी ही, दो तीन जुलाई से स्टार्ट हो जाएगा, यानी कि बहुत जल्दी। तो यानी कि आपको ये जो मेन सब्जेक्ट है चार, ये हमारे यूट्यूब पे आपको मिलेंगे, ठीक है। जो पेड क्लासेस हैं उसके बारे में इंक्वायरी लेनी हो तो ही कांटेक्ट करें, ठीक है, nine four six one two three four eight nine eight, ठीक है। क्योंकि ये जो यहाँ पर स्टाफ रखा हुआ है वो ये कॉल करोगे तो आपको रेस्पॉन्स देगा, तो उसको बोला हुआ है पेड क्लासेस के बारे में अगर कोई स्टूडेंट इन्फॉर्मेशन मांगता है तो उसको आप प्रोवाइड कराइए, उसको समझाइए कि कैसे ज्वाइन करना है, कैसे ऐप डाउनलोड करना है, क्या-क्या उसमें आपको, अ, फैसिलिटीज़ मिलती है, कैसे नोट्स मिलेंगे, कैसे लाइव क्लासेस होगी, तो वो सारी इन्फॉर्मेशन आप यहाँ से ले सकते हैं। और इसके अलावा कुछ और पूछना है और तो कमेंट कर सकते हैं, लेकिन यूट्यूब पे क्लासेस आती रहेगी। धीरे-धीरे हम स्टाफ भी बढ़ा रहे हैं, मैम आएंगे आपको बिजनेस लॉ पढ़ाएंगे और धीरे-धीरे और भी टीचर्स हम लाने की पूरी ट्राई कर रहे हैं। बस आप हमें सपोर्ट कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा लाइक शेयर एंड सब्सक्राइब करें, कमेंट करें और अपने सारे फ्रेंड्स तक इस चैनल को पहुंचाएं। तो मिलते हैं नेक्स्ट लेक्चर में, आज के लिए इतना ही, तब तक के लिए good bye and thank you.